दोस्तों, इंसान एक सामाजिक प्राणी है और समाज में उसको रहना पसंद है और समाज के बिना उसका जीवन भी नहीं चल सकता। लेकिन क्या आप और मैं सभी ये जानते हैं कि क्या पहले के ज़माने में यही समाज हुआ करते थे जो आज अपन देख रहे हैं? ऐसे समाज आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि ऐसा समाज पहले नहीं हुआ करता था। इस समाज के अंदर बहुत सी दिक्कतें थी। आदि आदि मानव था, आदि मानव जो है मांस खाता था, फल फ्रूट खाता था। उसके बाद उसकी दिनचर्या चेंज हुई, वो एक सामान्य एक एक सामान्य परिवार बना, फिर सामान्य परिवार से एक सामान्य समाज बना। इसी समाज में एक एक इंसान को रहने के लिए एक खुद की व्यक्तिगत निजी आवश्यकताओं और निजी विश्वास को कायम करने के लिए एक चीज का सहारा लेता है। फिर वो चाहे कोई किसी भी धर्म का हो, किसी भी समाज का हो। जब वो हिंदू है तो वो राम की पूजा करेगा, कृष्ण की पूजा करेगा, शिव की पूजा करेगा, विष्णु की पूजा करेगा, काली की पूजा करेगा, लक्ष्मी की पूजा करेगा। और वही अगर अपन बात करें एक इस्लामिक धर्म की, जिसको मोमडन अपन धर्म मानते हैं, मुसलमान धर्म जिसको मानते हैं, वो वो मोहम्मद साहब को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं। जैसे ही अपन बात करें क्रिश्चियंस की बात करें तो क्रिश्चियन के अंदर वो मानते हैं जीसस को। और चाहे अपन बात करें उनकी होली बुक की बात करें तो अपनी होली बुक के अंदर मेरे हाथ में आप देख रहे होंगे श्रीमद् भगवत गीता भी मेरे हाथ में है। और उनकी होली बुक की बात करें तो बाइबल है। अगर अगर अपन मोमडन्स की होली बुक की बात करें तो कुरान है। लेकिन एक सनातन धर्म ऐसा है जिसकी एक कोई एक होली बुक नहीं है। चाहे अपन वेद की बात करें, चाहे अपन महाभारत की बात करें, चाहे अपन रामायण की बात करें, चाहे अपन ए, हमारे वेद बहुत हैं, हमारे उपनिषद बहुत हैं, हमारे पास ए, किसी एक कोई एक पुस्तक ऐसी नहीं है जिसको अपन ये माने कि ये अपने आप में सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन इन सब पुस्तकों के बावजूद भारत के अंदर एक पुस्तक है जिसको आज भी भारत के, के कोर्ट के अंदर या भारत के समाज के अंदर माना जाता है, गीता। और इसी गीता पर आज मैं बात करने के लिए हूँ आया हूँ। धनेश जी हैं, पंडित धनेश जी। बस इतना ही परिचय मैं आपको दूंगा, बाकी वो परिचय अपना स्वयं का खुद देंगे। ये श्रीमद् भगवत कथा का जो पाठ है वो करते हैं, तो आइए मुलाकात करते हैं धनेश जी से।
राधे राधे।
कैसे हैं सर?
फाइन है, ठीक,
फाइन। सर, सबसे पहले तो मैं आपका जो यहाँ से जो मेरा जो शो होता है उसका पहला मोटिव ही होता है जो भी इंसान से हम मिल रहे हैं उसकी बैक स्टोरी क्या है, बिहाइंड the scenes पे मैं बात करता हूँ, तो वहीं से शुरुआत करूँगा।
ओके।
सर, कहाँ से आप ये जर्नी स्टार्ट हुई?
हम रहने वाले तो वैसे तो पौंछरी के लोटा गोवर्धन से हैं।
अच्छा।
हाँ, और भगवान कृष्ण के प्रति जब बैकग्राउंड अपना फैमिली का होता है, घर के अंदर भगवान की भक्ति करते हैं, तो उन्हीं संस्कारों को बालकों के अंदर आ जाते हैं। मेरे दादा श्री कथावाचक हैं और वो भगवान की बहुत भक्ति करते थे।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
अब उनको देख कर के मन में ऐसा जागृत उत्पन्न हो गया, भाव प्रकट, मन में एक ही भाव था कि बस कृष्ण की पूजा करें, कृष्ण की भक्ति करें।
हम्म।
एजुकेशन भी अच्छी पाई हमने।
क्या एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है सर आपका?
मैंने एजुकेशन में पहले तो पॉलिटेक्निक किया था और पॉलिटेक्निक के बाद में कंप्यूटर साइंस से बीटेक किया था और बीए एमए संस्कृत से है, डबल एमए पॉलिटिकल साइंस से और पीएचडी मैंने संस्कृत से किया हुआ है।
अच्छा। अच्छा सर, एक गुड न्यूज़ दूं आपको, मैं भी पॉलिटिकल साइंस से एमए हूँ।
है? है अच्छा अच्छा, Thank you.
हाँ।
और उसी भाव को देख करके पहले जॉब भी था मेरा, नौकरी भी थी।
अच्छा, कहाँ जॉब करते थे सर आप?
हम्म, बॉम्बे करता था मैं,
अच्छा, कौन सी कंपनी में?
पावर ग्रिड के अंदर था।
पावर ग्रिड के अंदर, ओके।
हाँ, तो वहाँ पर नौकरी भी की थी मैंने।
हम्म
नौकरी के साथ में थोड़ा भगवान के प्रति रुझान बहुत अच्छा था मेरा कि भगवान की भक्ति भी करते रहें।
हम्म।
धीरे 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 ऐसा रुझान पड़ा कि भागवत करना प्रारंभ कर दिया। आठ साल हो गई मेरे को भागवत करते करते।
आठ साल का एक्सपीरियंस है।
हाँ, आठ साल का हो गया। भागवत के अलावा राम कथा भी करता हूँ, शिव पुराण भी करता हूँ, नानी माई का मायरा, खाटू श्याम बाबा की भी कथा, देवी भागवत, विष्णु पुराण, सारे कथाएं कल Rajasthan में, यूपी में, पंजाब में, बॉम्बे में, महाराष्ट्र में, काफ़ी प्रांतों में मैंने कथाएं की हैं।
अच्छा। अच्छा, कथाई की है।
हाँ।
सर अ, मैं थोड़ा सा आपके फ्लैशबैक में जाना चाह रहा हूँ।
हम्म हम्म
जब कॉलेज करते थे आप, जब आप पढ़ाई करते थे कॉलेज के दिनों में, बचपन का तो आपने बताया कि आपके दादाजी आपके प्रेरणा स्रोत थे, जिनके जिनसे आपने प्रेरणा लेके आप कृष्ण की भक्ति में लीन हुए हैं।
हम्म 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 हाँ। हम्म हम्म
स्टूडेंट लाइफ में कैसी कैसा था जीवन, वो जीवन कैसा था?
स्टूडेंट लाइफ ही मेरी, हाँ बिल्कुल बेस्ट था।
वो हमारे जैसे ही था? अच्छा, मतलब अच्छा, हमारे जैसा ही सेम था।
आप जैसा ही सेम मान लीजिए आप। हाँ हाँ।
मतलब कोई ऐसा नहीं था कि किसी कोने में बैठ के कोई किताब लेके बैठ के, मतलब उस जगह बैठ के रामायण पढ़ रहे हैं, कुछ और कुछ उठा रहे हैं।
नहीं, हाँ वो भी जीवन था। हाँ, उस टाइम भी मेरा जीवन था।
हम्म।
उस टाइम भी मैं हनुमान जी की भक्ति करता था दादा के।
अच्छा,
एक दिन की, एक बार की बहुत बड़ी घटना थी।
बिल्कुल बताइए।
मेरे दादाजी के गांव में हनुमान जी की पूजा करते हैं, तो पीलिया का झारा देते हैं वो, पीलिया का झारा देते थे।
अच्छा। अच्छा।
तो किसी कोई भक्त सज्जन आया था, उस टाइम मेरे दादाजी का हार्ट अटैक आकर उनकी डेथ हो गई थी।
हम्म हम्म।
तो दादाजी है नहीं थे, तो मैं भी उनके साथ में जाता था। सेवन्थ क्लास में पढ़ता था, मुझे घटना याद है।
अच्छा।
तो मैं छोटा ही था उस समय। तो मैं मंदिर की साफ सफाई कर रहा था हनुमान जी की। तो वो भक्त आया था कि आपके दादाजी कहाँ है? मैंने कि वो तो नहीं है कि, पर उस कन्या थी, उसकी हालत बहुत गंभीर थी पीलिया से।
हम्म।
फिर वो बोले कि आपको झाड़ा दीजिए। मैंने कहा मैं तो नहीं दे सकता, ना मेरे को पता है और ना मैं इसको जानता हूँ। फिर उन्होंने नहीं, आप तो झाड़ा ही दे दीजिए। वो मैंने उस दिन पहली बार ज़िंदगी में झाड़ा दिया था भगवान का।
अच्छा, भगवान का नाम लेके।
मंगलवार का भी व्रत मैं करता था बचपन से, बहुत व्रत किया था मैंने बचपन से ही।
अच्छा,
और झाड़ा दिया, दो तीन घंटे बाद में तो लड़की खड़ी हो गई थी वो कन्या।
क्या बात है।
ये हनुमान जी का चमत्कार पहली बार जिंदगी में आया देखा था मैंने मेरी में।
सफा है फिर रास्ता मतलब आपके हाथ में।
हाँ, फिर उस लोग भी मुझे बहुत ताने देते थे। मेरे फादर का नाम है उमेश, उमेश आपका लड़का नहीं पढ़ेगा ये।
अच्छा, ओके।
अब वो एक दिन मेरे को वही बात चुभ गई थी।
हम्म
मैं हनुमान जी के पास जाकर बहुत रोया था और रोता था मैं जी, क्योंकि जीवन में सुख और दुख दोनों पहलू होते हैं एक दूसरे के।
हम्म।
सुख भी है तो इंसान के में दुख भी आता है, और दुख है ना तो सुख है।
दुख भी आता है।
हमने वो भी दुख देखे हैं, क्योंकि मेरा बैकग्राउंड है ना एक गरीबी परिवार से है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं था बस।
अच्छा।
लेकिन पिता ने एक ही बात कही कि मेरे बेटा को मैं पढ़ा करके अच्छा बनाऊंगा।
अच्छा,
लेकिन पिता ने वो मेरी ख्वाहिश को भी पूरा किया, अच्छा नौकरी लग गई, सारा कुछ अच्छा कर दिया उन्होंने। धीरे धीरे रुझान बढ़ता गया और कॉलेज लाइफ में तो मेरी एक अच्छा लाइफ था बहुत।
आपका
मैंने चैलेंज ज़्यादा स्वीकार किए लोगों के,
अच्छा, कोई ऐसा चैलेंज जो आपको आपने पूरा किया जो आपको लगा कि हाँ।
मुझे चैलेंज बहुत है लाइफ में। हाँ, मेरा लाइफ का चैलेंज पहला लाइफ का तो यही था, जब मैं ट्वेल्थ में पढ़ता था तो मेरे गांव का ही एक सदस्य था, उसने बोला कि उमेश तेरा लड़का नहीं पढ़ पाएगा।
अच्छा। हम्म। अच्छा,
मैंने सबसे पहले फर्स्ट उसी चैलेंज को स्वीकार किया था और उसी चैलेंज पर मैंने नौकरी लगी थी।
और अभी आप,
सेकंड चैलेंज मेरा भागवत का आया था लोगों का कि आप भागवत नहीं कर सकते, व्यास गद्दी।
ओ, ये चैलेंज कैसे, ये चैलेंज कैसे आया, ये ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है।
ये ये चैलेंज ऐसा आया था कि मेरी नौकरी लग गई थी और मैंने खूब अच्छा पाँच साल नौकरी की थी, जॉब किया था।
हम्म हम्म
अब वो धीरे धीरे क्या है कि भागवत हमारे नाना जी मामा सब पूरा खानदान करता है, पूरे मामा जी भी मेरे करते हैं भागवत।
हम्म हम्म
तो किसी सदस्य ने बोला था कथावाचक ने कि आप भागवत नहीं कर सकते, पढ़ नहीं सकते आप भागवत।
हम्म।
मैंने क्यों, मैंने एजुकेशन प्राप्त किया, मैं पढ़ सकता हूं ना, कह सकता हूं मैं, क्या आप नहीं कह सकते। मैंने उसी दिन कसम खा करके व्यास गद्दी पर बैठ गया मैं।
अच्छा, तो क्या
फर्स्ट दिन किसी से ना तो गुरुकुल पढ़ाई किया था, मैंने गुरुकुल नहीं देखा है आज तक।
तो क्या प्रक्रिया होती है व्यास गद्दी धारण करने की?
सबसे पहले मैंने गुरु का आशीर्वाद लिया, मेरे का गुरु जी बनाया मैंने।
ओके।
मेरे चेतन दास जी महाराज महामंडलेश्वर हैं, हाँ महामंडलेश्वर हैं, उनसे गुरु दीक्षा ली, उनसे गया मैंने गुरु जी बात ऐसे ऐसे, मुझे चैलेंज है और मुझे भागवत कथा करनी है।
गुरु चेतन दास जी महाराज। हम्म हम्म।
कि बेटा मेरा आशीर्वाद है। तो क्या है कि अन्न ग्रहण नहीं करते मेरे गुरु जी, अन्न नहीं खाते, ओनली बस पानी भी खुद स्वयं का ही पीते हैं वो, जो अपने मंदिर में होता है गंगा जल के रूप में।
अच्छा, फिर फिर दिन
ओनली बस दिन में एक बार फल लेते हैं वो,
दिनचर्या फल के थ्रू चलती है उनकी। ओके।
फल के ओनली बस दिन में एक बार, ऐसा नहीं एनी टाइम लेते हैं वो, ओनली बस एक ही फल लेते हैं।
अच्छा।
तो उन्होंने मेरे सिर पर हाथ रखा कि बेटा तू कथा करेगा। उस दिन का है आज है, कम से कम मैंने भागवत नहीं मानो तो दो सौ ढाई सौ से तो ज़्यादा कथा कर दिया, तीन सौ के समथिंग। राम कथा कर चुका हूँ, शिव पुराण कर लिया, किसी से किसी से कुछ नहीं पूछा, खुद के नोट्स तैयार करता हूँ, खुद की सेल्फ स्टडी करता हूँ, ना किसी से कोई मैंने संगीत सीखने गया।
नहीं, नोट्स से क्या मतलब? मैं नोट्स से जाना चाहता हूँ, नोट्स इन the sense.
नोट्स तो ये हैं, जैसे मुझे ये है मेरे पास श्रीमद् भगवत गीता, ठीक है।
बिल्कुल, भगवत गीता, बिल्कुल।
अब इसमें मुझे कुछ पॉइंट हैं, अच्छा लगा इसमें से।
हम्म हम्म
मैंने मान लिया धर्म की चर्चा करते हैं हम, अब लोग धर्म को क्या क्या बताते हैं, लेकिन मैंने उस पर एक ही शब्द पर निचोड़ निकाला था कि धर्म क्या है हमारा।
हम्म बताइए बताइए।
तो मैंने उस पर सोचा कि धर्म जो है ना, जो सबको धारण कर ले वो धर्म है मेरा।
वो धर्म है। ओके।
मतलब सबको एक साथ में लेकर के चले ना, वही धर्म है।
हम्म
जैसे हमारे पास थाली है, थाली के अंदर तीन कटोरी है हमारे पास, प्याली जिसे कहते हैं हम लोग, उनमें एक में सब्जी है, एक में खीर है मान लिया, एक में मिर्ची है।
थाली है। हाँ। हम्म हम्म
तो तीनों कटोरियों को धारण किसने किया है? थाली ने।
थाली है।
थाली ने धारण किया है। ऐसे ही जो हमारा धर्म है, अब लोग कहते हैं मुस्लिम धर्म है, ईसाई धर्म है, कोई कहता है सिख है, नहीं, ये धर्म नहीं हो सकता हमारा, ये धर्म नहीं है।
हम्म हम्म अच्छा।
धर्म की परिभाषा तो वो होती है जो सबको एक साथ लेकर के चले, जिसे हम सनातन कहते हैं।
अच्छा।
सनातन का मतलब है जो सबको लेकर के चल रहा है, सबको एक साथ में धारण किया, जैसे थाली ने, तो वही हमारा धर्म है। कोई कहता है हम तो हिंदू धर्म है, तो ये तो आपके मजहब हो सकते हैं, धर्म नहीं हो सकता ये तुम्हारा।
हम्म मैं समझा नहीं, मजरा मतलब मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन।
मतलब जैसे अपना हिंदू धर्म हुआ, ईसाई हुआ, सिख हुआ, ठीक है ना, इसको मतलब टाइप बोल दो अपनी इंग्लिश भाषा में, टाइप्स, प्रकार बोल दो उसको, प्रकार, हाँ, जरिया बोल दिया उसको।
ठीक है। अच्छा, मतलब एक तरीके से भगवान को, भगवान की प्रार्थना करने का जरिया। ठीक है।
लेकिन सनातन धर्म सबसे श्रेष्ठ है, ये शास्त्र भी कहता है, ये हर मनुष्य के मुख से निकलता है कि सनातन हमारा सबसे श्रेष्ठ है, प्राचीन है, और यही सबको लेकर के चलता है।
सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन।
तो उसी दिन से मैंने एक ही ये धारणा की है कि खुद के तो नोट्स बनाता हूं मैं, जो मुख में आता है, जो दिमाग में माइंड में फिट हो जाता है ना।
अच्छा।
स्टडी करता था मैं उस समय कितनी, दस बारह घंटे।
अच्छा।
जिस दिन मैं भागवत कथा करना सीखा था उस दिन मैंने रात और दिन एक की थी भागवत पढ़ने के लिए, तब मैं व्यास गद्दी पर आया था।
व्यास गद्दी पे बैठना ही सर अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंजेस होता है।
और इतनी कैपेसिटी है मेरे अंदर कि मैं regular continue six hour and eight hours continue बोल सकता हूं बिना कुछ खाए पिए व्यास गद्दी पर।
नहीं सर, वहाँ बैठना ही अपने आप में चैलेंजेस है, क्योंकि आप ऐसी जगह बैठे हो जहाँ से लोग आपको फॉलो करेंगे, जहाँ से लोग आपको फॉलो करेंगे और जहाँ से एक आप एक ऐसा मैसेज दे रहे हो लोगों के अंदर जो कि आगे जाके उनकी ज़िंदगी बदल सकता है या आगे जाके उनको एक एक नया पथ बता सकता है।
हम्म
तो वो तो अपने आप में एक चैलेंजिंग बात आप बोल ही रहे हैं वहाँ पे बैठे।
वहां से फिर आगे की जर्नी आपने बताया कि पिछले आठ साल का अनुभव है।
आठ साल,
तो आठ साल का अनुभव सर, कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस आपके साथ हुए होंगे बहुत अच्छे और बहुत खराब, तो
हाँ दोनों ही अच्छा भी हुआ था। और हाँ, अच्छा तो लोगों को सबसे बड़ी तो मेरी कथाएं पसंद आती हैं लोगों को।
अच्छा ही से ही शुरुआत करते हैं।
सबसे बेस्ट तो सबसे बेस्ट तो मैं अपने आप को इतना हैंडसम मानता हूँ, मतलब अपने आप को खुशी महसूस करता हूँ कि लोग मेरे से प्रसन्न।
अच्छा ठीक है, क्या हैंडसम?
हाँ, उस शब्द को यूज किया मैंने, हाँ खुशी को यूज किया मैंने, मतलब खुशी इसलिए मानता हूँ कि लोग मेरे से प्रसन्न होते हैं सबसे ज्यादा, मुझे इतना प्रेम करते हैं।
अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है,
जो कथा सुनता है ना, वो कथा में से खड़ा नहीं हो सकता मेरी में से, सबसे बड़ी बात तो ये है।
हम्म, सही बात है।
और दूसरी बात, मैंने जो जैसे दुख महसूस कर सकते हैं, कुछ कहते हैं ना, कोई आगे बढ़ता है ना तो उसके पीछे पड़ने वाले बहुत हो जाते हैं।
हम्म, पीछे निशान छूट जाता है।
हाँ, अब कुछ लोग सोचते हैं कि ये इतना आगे क्यों बढ़ता है, इसकी कथाएं इतनी आगे क्यों चलती हैं, महीने में तीन तीन चार चार क्यों कथा करता है। तो दुश्मन तो क्या हर चीज पहलू के बन ही जाते हैं, वो मतलब एक दूसरे को पीछे गिराने की कोशिश करते हैं कि किसी ना किसी प्रकार से ये पीछे रह जाए।
हाँ, हम्म
लेकिन कहते हैं ना कि जब भगवान का हाथ होता है ना, परमात्मा का, तो उसका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है। जब भगवान श्री कृष्ण द्वारका के लिए जा रहे थे
हम्म,
तो कुंती बुआ ने कहा था, हाँ कुंती बुआ ने कहा, प्रभु आप द्वारका के लिए जा रहे हो, लेकिन मेरा एक मन करता है आपसे।
कुंती बुआ, अच्छा, हम्म हम्म
भगवान हंसने लगे कि पूछो कुंती बुआ कि अगर आप जा रहे हो ना तो मुझे आप विपत्ति संतो, विपत्ति,
हम्म हम्म, विपत्ति संतो मतलब
हाँ मतलब विपत्ति मतलब कष्ट या दुख, हाँ हाँ मतलब मुझे दुख दे करके, हाँ आप मुझे दुख दे करके जाओ, मैं आपसे और कुछ नहीं मांगना चाहती हूं।
नहीं, कष्ट आगे संतो यानी हरना। अच्छा, दुख दे के जा रहे हो, दुख दे,
उन्होंने विपत्ति संतो मतलब दुख मांग लिया उनसे कि आप मुझे दुख दे जाओ, मुझे कुछ नहीं चाहिए, दुख चाहिए मुझे।
दुख मांग लिया, ओके, दुख चाहिए,
भगवान ने कहा कि कुंती आप दुख क्यों मांग रही हो, ये दुख किस लिए मांग रही हो आप बताओ।
हम्म, क्या आवश्यकता पड़ गई,
हाँ कि अगर परमात्मा कृष्ण अगर मेरे को सुख होता तो मैं तुम्हें याद करती <laughs> याद करती क्या?
याद नहीं करूंगा, ओके, सही बात है,
नहीं करती। अगर तुम मुझे दुख दे करके जाओगे तो कम से कम मैं दुख में तुम्हें तो याद कर लूंगी मैं, क्योंकि मनुष्य का सबसे बड़ा जीवन है तो वो दुख है, और दुख के अंदर ही वो कृष्ण को याद कर सकता है, सुख में मनुष्य कभी नहीं करता है।
याद करूंगी, सही है। नहीं, जैसे मैं एक मेरे दिमाग में एक सवाल चल रहा है, सवाल का मतलब ऐसे ही है, कृष्ण को मायावी बोला गया है, जैसे कौरव और पांडव दो थे, तो कौरवों ने कृष्ण को मायावी बोला, मायावी।
हम्म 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 मायावीर
तो जो कृष्ण जो थे क्या एक्चुअल में मायावी थे या उन्होंने क्या मानव रूप धारण करके सब कुछ किया था?
नहीं, मायावीर तो थे वो कृष्ण तो।
मायावी थे, माया का खेल उन्होंने खेला है।
हम्म भाई जब तो कहते हैं हम कृष्ण तो ब्रज का बड़ा छलिया है, राम मर्यादा पुरुषोत्तम है।
और
भाई छाया उसके अंदर है छलवे की, कृष्ण को छलिया रूप इसीलिए तो ले कहते हैं, लेकिन लोग कहते हैं राम कृष्ण दो एक हैं, नयन इनके गंभीर हैं, नेत्र इनके विचित्र हैं।
हम्म अच्छा,
भाई राम तो मर्यादा के अंदर रहते हैं, उनको कोई मतलब नहीं रहता है उनको, लेकिन जो भगवान कृष्ण है ना, वो छलिया रूप चाहे तब धारण कर सकते हैं अपना, किसी भी वेश में आ सकते हैं वो।
सही बात। कई छल किए हैं। <laughs> फिर चाहे वो ये गी, गीता वाला आप मान लीजिए, अर्जुन को एक तरह से मोटिवेट करना लड़ने के लिए।
देखो भगवान कृष्ण ने तो अर्जुन के लिए जो सहायता की थी ना, एक तरह से महाभारत की बात है ये आ, कि जब युद्ध हो रहा था ना, तो अर्जुन का सारथी भगवान कृष्ण ही थे।
हम्म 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 बिल्कुल
विजय की प्राप्ति कराई तो अर्जुन के लिए कृष्ण ही कराई थी।
बिल्कुल,
मार्गदर्शन देते हैं वो इंसान कि अर्जुन तुम ये करो, अब इस बाण को चलाओ, आप युद्ध इस तरीके से करो, वो मार्गदर्शन देते हैं।
मार्गदर्शन होता है।
अगर हम अपना मार्गदर्शन भगवान से ले लें और भगवान को अपना बना लें तो ऐसा नहीं है कि कभी भी साथ नहीं देता, वो हमेशा देता, मार्गदर्शन देता ही देता है। वो अर्जुन को भी तो दिया है।
कई किस्से हैं इनके इनके माया के खेल के तो कई किस्से हैं।
हाँ
जब वो जब वो अपने विश्राम गृह में बैठे थे तो पहले अर्जुन और पहले दुर्योधन आए और फिर अर्जुन आए।
बहुत है। हम्म हम्म
तो पहले दुर्योधन ने बोला कि मैं आपका मतलब मैं आपसे शरण में आया हूँ, आपकी शरण में आया हूँ, आप पहले मुझे आशीर्वाद दें।
हम्म
तो कृष्ण ने ये बोला कि नहीं, मैंने तो पहले अर्जुन को देखा, तो मेरा मेरे पे मेरे पे पहला हक अर्जुन का है।
अर्जुन को देखा, वो सराहने की बात थी वो। हम्म अर्जुन का है।
हालांकि फिर उन्होंने एक फेयर गेम खेलते हुए, पता नहीं ये मैंने कहाँ कहीं ना कहीं तो पढ़ा है, कहीं ना कहीं पढ़ा है मैंने ये कि उन्होंने दुर्योधन को बोलने का मौका दिया कि आप चलो ठीक है, आप ये बोलते हो कि आप पहले आए हो तो आप ही पहले मांग लीजिए।
हम्म नहीं नहीं ये है। हम्म पहले आए हो। हम्म
तो ये अब इसमें कितनी सच्चाई है कितनी झूठाई है, मैंने ये कहीं ना कहीं पढ़ा है कि उन्होंने उसके साथ गेम खेला।
हम्म हम्म
उस दुर्योधन ने कृष्ण को मांगने के बजाय उसकी जो नारायणी सेना थी वो मांग ली, और यही कृष्ण चाहते थे।
नारायण सेना थे वो मांगा, कृष्ण वही चाहते थे
तो यही चाहते थे कि ये नारायणी सेना ले ले और मुझे छोड़ दे।
मुझे छोड़ दे।
तो वही ये भी एक खेल ही था भगवान का, ये कि उसको जो चाहिए वो वो ले ही नहीं पाया, उसको जो चाहिए वो वो ले ही नहीं पाया,
हाँ, ये माया रूप का वो होता है कि कब भगवान उसमें बता बस उसको वही तो मैंने सुख दुख की बात की है, वही उसी पहलू पर है वो माया, क्योंकि भगवान की माया को कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि कृष्ण एक ऐसा है कि हमेशा तो मुस्कुराता रहता है वो कृष्ण।
कोई नहीं समझ पाया।
सबसे बड़ी बात तो ये है उसकी।
क्योंकि भगवान कृष्ण ने अगर जन्म लिया है ना तो कंस को मारने के लिए नहीं लिया था उन्होंने। अगर भगवान कृष्ण ने अगर अपना जन्म लिया है ना तो उन्होंने जो ब्रज की गोपियां थीं उनके साथ में प्रेम किया था भगवान ने,
उनका उद्धार भी किया है।
उद्धार किया है और उनको प्रेम का संदेश देना चाहते थे भगवान। लेकिन हम क्या करते हैं आज का समय युवा में कि हम प्रेम का भी गलत अर्थ निकाल लेते हैं, लोग निकालते हैं।
जैसे
भाई आप कहते हैं कि प्रेम भगवान कृष्ण ने तो गोपियों से कहा है, किया है ना, किया है ना, तो वो प्रेम और आज का प्रेम बहुत डिफरेंस है।
हम्म बिल्कुल नहीं, वो तो भगवान श्री कृष्ण जो करके गए वो तो एक
कहते भी है गावन में कि कृष्ण जैसी लीला कर रहे हो क्या, कहते भी है, हाँ वही तो लीला बोलते हैं ना।
रासलीला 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 बिल्कुल। अपन महाभारत के टॉपिक पे ही अपन बातचीत कर रहे हैं, तो महाभारत के टॉपिक के ऊपर मेरे का सबसे फेवरेट कैरेक्टर जो है, जैसे जिसको मैं मानता हूँ, मेरा पर्सनल मानना है कि कर्ण मेरा सबसे फेवरेट कैरेक्टर है।
हम्म हम्म
मैं कर्ण को बहुत, क्योंकि उस जैसा दानवीर और उस जैसा भाई, उसकी एक ही गलती थी कि वो खेमा गलत था, बट वो खुद गलत नहीं था।
हम्म पक्ष।
उसने अपना क्या बोलते हैं, मित्र धर्म निभाया। जो भाई अभी चलो जो भी है, आप और मैं दोनों बैठे हैं, अपन दोनों मित्र हैं, ठीक है, मैं कोई भी गलती करता हूँ तो आपको मुझे डांटने का पूरा अधिकार है, लेकिन किसी तीसरे को मेरे को डांटने का कोई अधिकार नहीं है।
हम्म हम्म पूरा कर राइट।
तो यही ही उसने अपने अंगराज कर्ण ने किया कि दुर्योधन को मैं दस बातें कह सकता हूँ अकेले कमरे में, लेकिन कोई दूसरा अगर दुर्योधन की तरफ आएगा तो पहले मैं खड़ा हूँ, बाद में दुर्योधन की के तरफ वो जाएगा।
मैं मैं
आपका कौन सा फेवरेट कैरेक्टर है महाभारत को?
मैं तो ज्यादातर अर्जुन का सपोर्ट ज्यादा करता हूँ, क्योंकि अर्जुन ने अपना जो बोलते हैं ना गाइडलाइंस करने वाला, उसको भगवान श्री कृष्ण को माना था और कृष्ण की ही हर बात को अर्जुन मानता था।
अर्जुन। हम्म वो तो मानता था
अगर कृष्ण कहते थे कि अर्जुन ये काम करो आप, इस बाण को चलाओ, तो वो उसी को करता है। और सबसे ज्यादा श्रेष्ठ वही होता है जो अपने गुरुजन की, माता पिता की आज्ञा का पालन करता है ना, बात को मान करके आगे बढ़ता है, वही है। अर्जुन ने किसी के ना पूछा था, उन्होंने कृष्ण के अलावा वो किसी से मानते ही नहीं थे, और कृष्ण ही अर्जुन के सारथी हैं, मित्र भी हैं उनके एक तरह से।
मित्र में नहीं, वो एक एक कोटेशन भी है ना कि एक अच्छा श्रोता ही एक अच्छा इंसान हो सकता है।
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल, अच्छा वक्ता
अगर आप किसी को अच्छे से सुनने अच्छे किसी से अच्छे से सुनने की आप में क्षमता नहीं है ना, तो आप किसी को अच्छा कह भी नहीं पाते।
कह भी नहीं सकते,
तो सुनना बहुत बड़ा धर्म, और एक ये अर्जुन की क्वालिटी थी कि उसने जो कृष्ण ने बोला वो सब सुना और वो सब उसने फिर उसका जो है अनुसरण भी किया।
वो सब सब सुना था और करके भी बताया था उसने, अनुसरण किया था।
बिल्कुल।
यही मनुष्य का पालन होता है। अगर हम कह दिया ना ये करना है तो वो करना ही चाहिए, उस बात का अनुसरण होना भी चाहिए ना।
ये सबसे बड़ा धर्म होता है मनुष्य का,
उनका जो जो कृष्ण ने बोल दिया वही श्रेष्ठ है, वो माना और और उसी को ही अपना क्या बोलते हैं कि जैसे आज की भाषा में अगर अपन बात करें तो कि जो एक जैसे अपन जी पी एस चलाते हैं, एक गाइडलाइन होती है, आपको लेफ्ट लेना है, यहाँ से राइट लेना है, यहाँ से सीधा लेना है, तो वो कृष्ण थे <laughs> जी पी एस अर्जुन के।
वही श्रेष्ठ है बस। हम्म हाँ हाँ हाँ, अर्जुन थे।
अच्छा, अपन सर अब आते हैं भगवत की तरफ आते हैं, श्रीमद् भगवत गीता की तरफ आते हैं।
हम्म
सर मेरा एक पर्सनल सवाल है जो मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ, भगवत गीता की शुरुआत कहाँ से होती है?
हम्म
क्योंकि भगवत गीता की शुरुआत में इन the sense अपन जब पाठ की पाठ चालू करते हैं तो कहाँ से इसको स्टार्ट करते हैं?
देखो देखो भागवत और भगवत दोनों में डिफरेंस है, पहली बात तो।
अच्छा, पहले तो वो बताइए दोनों।
हाँ, ये तो है हमारे पास भगवत गीता और एक होती है भागवत।
भगवत गीता। अच्छा,
अब भागवत और भगवत में अंतर है कि भा है, इस पर तो होती है आ की मात्रा जिसे भागवत कहते हैं, और भगवत गीता के अंदर ओनली बस कृष्ण और अर्जुन का ही संवाद होता है।
हम्म, संवाद है, ठीक है,
और भागवत के अंदर भगवान श्री कृष्ण की वो बाल लीला होती है, भगवान कृष्ण का वो चरित्र होता है जो भगवान श्री कृष्ण ने किया है।
मतलब entire life of Shri Krishna.
Yes, बस।
Okay,
और भागवत में भक्ति, ज्ञान, वैराग और तरंग, चार ही शब्द होते हैं।
ठीक है,
भक्ति है, ज्ञान है, वैराग है, तरंग है, वही तो होती है भागवत।
भागवत।
भागवत जिसमें ना तो कुछ और है उसमें के अंदर, राम का चरित्र आएगा थोड़ा आएगा, शिव का चरित्र आएगा आएगा, लेकिन भागवत के अंदर मात्र कृष्ण की बाल लीला होगी कि कृष्ण ने क्या किया है ब्रज के अंदर,
इसमें बाल लीला, फिर इसका जो क्या बोलते हैं युवावस्था, और लास्ट तक बात होती है, मतलब जहां से कृष्ण का जो जन्म हुआ, कोई कृष्ण का जन्म कैसे हुआ।
पूरा बताते हैं उसमें सब। हाँ, कैसे हुआ, उन्होंने ब्रज के अंदर कौन सी बाल लीला की है, गिरिराज पर्वत को कैसे धारण किया है, उन्होंने माखन चोरी कब की है, कालिया वर्धन नाग का उन्होंने कैसे मारा है।
अच्छा, कालिया नाग का।
अब इसमें क्या होता है कि जो भागवत है ना, सबसे पहले जैसे कृष्ण है, हम कृष्ण शब्द का अर्थ समझते हैं क्योंकि इसमें कृष्ण आएगा।
हम्म हम्म, हाँ बिल्कुल समझना है।
अब कृष्ण का अर्थ होता है कृष्ण धातु, एक धातु होती है संस्कृत के अंदर व्याकरण में, कृष्ण धातु।
अच्छा अच्छा,
कृष्ण का मतलब होता है खींचना, कृष्ण का मतलब इंटरेक्शन मतलब अपनी तरफ, अपनी तरफ आकर्षित करना किसी चीज को।
अट्रैक्शन अट्रैक्शन।
अब कृष्ण का मतलब खींचना होता है और नीचे होता है एक रे कटा होता है, उसका मतलब होता है भगवान कृष्ण की बांसुरी।
हम्म,
बांसुरी रह जो होता है ना, वो होती है बांसुरी।
हम्म।
अब इसका मतलब होता है कि कृष्ण हम किसे कहते हैं कि जब भगवान श्री कृष्ण यमुना के तीरे पर गए थे तो भगवान कृष्ण ने बांसुरी बजाई अपनी, और बांसुरी बजा करके जो ब्रज की गोपियां थी ना, उनको मोहित कर लिया अपनी तरफ, मतलब खींच लिया उनको।
हम्म। हम्म। खींच लिया। नहीं, ये तो कृष्ण का टैलेंट ही था कि वो हर चीज को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं।
तो वही, हाँ, अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, वही कृष्ण है।
ठीक है।
अपन बोलते हैं कृष्ण तो कृष्ण का मतलब खींचना होता है, बांसुरी के माध्यम से भगवान कृष्ण को अपनी तरफ खींच लेना। अब इस श्रीमद् भागवत को वेद व्यास जी महाराज ने तो बोला था, हाँ हाँ, और राइटर इसके थे श्री गणेश जी महाराज, लिखने वाले, हाँ गणपति बाबा लिखने वाले वो थे।
अच्छा, जिन्होंने महाभारत की रचना की है, बिल्कुल। अच्छा, गणपति बप्पा मोरिया। अच्छा। बिल्कुल।
तो एक बार की बात थी, तो गणेश जी ने कहा कि महाराज, वेद व्यास जी से ही कि महाराज आपने तो बोल दिया और मैंने लिख दिया,
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इस भागवत की अब शुरुआत कहां से होनी चाहिए?
एग्जैक्टली, मेरा भी यही सवाल है,
हाँ, कि भागवत की शुरुआत कहां से होनी चाहिए होनी चाहिए।
शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए? बिल्कुल।
अब कथा का, भागवत का एक प्रथम श्लोक है, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्र विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः।
बिल्कुल। हम्म। अच्छा, तो हिंदी में भी समझाइए सर।
हाँ, जैसे सच्चिदानंद है तो सच्चिदानंद का संधि विच्छेद करते हैं तो सत्य चित्त प्लस आनंद होता है, ठीक है, तीनों को मिलाते तो वो सच्चिदानंद मतलब परमात्मा का रूप बनता है।
हम्म। हाँ। सच्चिदानंद। बिल्कुल।
सत्य भी परमात्मा था, चित्त भी परमात्मा है। अब भगवान आगे कहते हैं कि मेरे रूप क्या है, अब मेरा गुण क्या है, मेरी कोई कारोबार भी तो होगा भाई, मैं क्या क्या काम करता हूं, मैं दुनिया के लिए ताप भी देता हूं, कष्ट भी देता हूं, सुख भी देता हूं, तो दुख भी मिलेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे, मतलब मैं विश्व का संहार करता हूं। विश्व का संहार का मतलब होता है लालन पालन, जन्मदाता मैं हूं। भाई मनुष्य को जन्म देने वाला कौन है? परमात्मा, पालनहार वही तो है।
पालनहार। बिल्कुल।
सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्र विनाशाय। तापत्र, तापत्र का मतलब होता है तीन ताप देने वाला।
अच्छा।
देहक देवक भौतिक तापा, राम राज कहु नहीं व्यापा। देहक देवक भौतिक तापा मतलब मैंने इंसान के लिए तीन ताप बनाए,
अच्छा, कौन कौन से?
देहक देवक भौतिक तापा।
देह, देवक, भौतिक।
पाप का मूल मंत्र होता है ताप।
अच्छा।
भाई व्यक्ति ताप करता है, मतलब पाप करता है कुछ, तो पाप करेगा तो तपेगा अग्नि के अंदर।
हम्म हम्म हम्म
भाई आज हम क्या कर रहे हैं, कोई पाप हो गया हमसे तो हम सोचते हैं हमें परमात्मा नहीं देख रहा होगा, ऐसा हो सकता है?
हम्म नहीं नहीं नहीं, पॉसिबल नहीं।
नहीं, परमात्मा की नजरों में सब कुछ है कि हम अच्छा कार्य कर रहे हैं या बुरा।
वो भी पूरा।
एक ना एक दिन तुम्हें तपना पड़ेगा। तो पाप का मूल ही अर्थ होता है ताप, मतलब ताप का मतलब होता है तपना, तपना होता है। अब देहक है, देहक का मतलब होता है शारीरिक पीड़ा,
अच्छा।
देहक ताप मतलब शारीरिक पीड़ा। देविक का मतलब होता है देवताओं के द्वारा दिया हुआ पाप।
अच्छा,
देवता भी हमें देते हैं, जैसे छोटे छोटे बालक होते हैं घर में ना, तो कभी कभी कहते हैं हमारी भाषा में कि इसके देख माता मैया निकले आई, देवता की खोट हो गई है, ऐसे कह देते हैं,
देते हैं। अच्छा, हाँ होता है घर में।
निशान बन जाते हैं वो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो वो भी होता है भौतिक, कहीं कहीं पर ज्वालामुखी का फूट जाना। अब हमें क्या पता कि यहाँ ज्वालामुखी निकला है, है? ये परमात्मा का ही तो प्रकोप है।
बिल्कुल।
भूकंप आ गया, कहीं पर प्रलय हो गई, ये क्या है?
पढ़ लो
ये परमात्मा के द्वारा दिया वो गया है। फिर कहते हैं श्री कृष्णाय वयम नुमः, वयम नुमः मतलब वयम मतलब हम सभी।
दिया गया।
अगर परमात्मा चाहते तो श्री कृष्णाय अयम नुमः कह देते।
अच्छा, इसमें इसमें क्या डिफरेंस है?
हाँ, अयम का मतलब होता है मैं। अब परमात्मा ये नहीं कह रहे श्री कृष्णाय अयम नुमः, नहीं, मैं अकेले का कल्याण नहीं चाहता हूं। अगर मैं कल्याण करना चाहता हूं तो हम सभी का कल्याण करना चाहता हूं। और आप सबको मैं प्रणाम करता
प्रणाम करता हूँ। तो यहाँ से श्रीमद् भगवत ये सॉरी भागवत कथा यहाँ से स्टार्ट होती है।
हूं। ये हाँ प्रथम, ये प्रथम श्लोक है। अब उसी बात को आते हैं कि जब वेद व्यास जी महाराज ने बोला
हम्म
तो श्री गणेश जी महाराज ने कहा, महाराज लिख तो मैंने दिया, बोल आपने दिया, अब भागवत को प्रारंभ तो मेरे नाम से कर दो ना।
हम्म हम्म
अब वेद व्यास जी महाराज ने कहा, गणेश जी महाराज आप अकेले ही थोड़ी हो, भोले बाबा भी तो बैठे, राम भी तो बैठा है, हनुमान जी भी बैठे, सभी देवी देवता तैतीस कोटि, कोटि का मतलब प्रकार, हम कहते हैं तैतीस करोड़ के, करोड़ नहीं था वो अब,
हम्म प्रकार। हम्म तो करोड़ तो प्रकार तो कोटि तो प्रकार का ही एक वो है, क्या बोलते हैं इसको?
हाँ तैतीस कोटि देवता होते हैं वो, प्रकार प्रकार होते, मतलब तैतीस प्रकार के ही देवता होते हैं।
बिल्कुल।
गौ माता देखोगे ना तो तैतीस प्रकार के ही होते हैं वो।
हम्म
तो फिर उन्होंने कहा कि इतने देवता बैठे हैं तो गणेश जी आपका कैसे नाम लिख सकता हूं, आप मुझे बताओ आप सत्य हो या नहीं, पहले तो
अच्छा।
आप सत्य हो या नहीं बताओ। बताए। गणेश जी ने कहा मैं तो सत्य हूं।
हम्म
फिर सत्य हो तो आपका नाम क्यों लिखा रहे हो श्लोक में? पहले इस भागवत को आपके नाम से चालू क्यों करना चाहते हो?
हम्म
भाई सत्य मैं बोलूंगा, क्योंकि वेद व्यास जी महाराज बहुत दिमाग से उन्होंने रचना की है अठारह पुराणों की, अठारह पुराण हैं।
वे, वेद व्यास जी के लिए मैं एक छोटी सी चीज बोलना चाहूंगा बीच में आपको रोक के, कि महाभारत दो चीजें कही जाती है महाभारत के लिए, कि या तो महाभारत हुई है या ये कल्पना है।
हाँ हम्म हाँ हम्म हम्म हम्म
तो मैं वेदव्यास जी की बात कर रहा हूँ।
हाँ
वेदव्यास जी के लिए मेरा मानना है कि अगर महाभारत हुई है, वास्तव में ऐसा हुआ हुआ ऐसा हुआ है, वास्तव में ऐसा ही हुआ है जो वेदव्यास जी ने लिखा है, तो तो कुरु वंश को वहां राजा भरत से लेकर के और पांडवों के साथ आखिरी बेटे का क्या नाम था, मैं नाम शायद मिस कर रहा हूँ, जो जिन्होंने आखिरी में छत्तीस बरस तक वो लास्ट में शासन किया था, मैं नाम भूल रहा हूँ उनका, जो शायद अर्जुन के पुत्र थे या नहीं युधिष्ठिर के पुत्र थे, किसके थे, मैं एग्जैक्टली नाम भूल रहा हूँ, वो क्या नाम है मैं भूल रहा हूँ।
हाँ वो है, बिल्कुल लो सकते वो।
वहां से लेकर के यहाँ तक की जर्नी लिखना अपने आप में बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा उन्होंने काम किया है। अगर सपोज करो ये कल्पना है, जैसे कि और लोग कहते हैं कि हाँ कुछ नहीं है महाभारत रामायण कुछ नहीं है, सिर्फ कल्पना है, तो अगर ऐसी कल्पना भी अगर किसी इंसान ने की है तो वो भी एक ए, क्या बोलते हैं, उसके दिमाग को भी सल्यूट है उस आदमी के कि उसने इतना कुछ कल्पना कर ली, भाई लिखी तो ये, इसका इसका तो प्रमाण भी है, ठीक है, सबूत भी है, सारी चीजें हैं, तो इसका मतलब लिखी तो गई है।
नहीं नहीं, सब है इसका ये।
लेकिन वेदव्यास जी ने अगर अगर रियली में ऐसा हुआ है उसको लिखा है तो भी उस बंदे को सल्यूट है, और अगर उसने कल्पना से लिखा है तो भी बंदा तो मतलब राइटर तो स्मार्ट राइटर है, इसमें भाई इतना कुछ लिखना सल्यूट है बंदे को।
हम्म वो तो है ही है।
मैं तो ये वेदव्यास जी का नाम आया तो मेरे दिमाग में चीज आई, ये मैं वेदव्यास जी के लिए एक अलग ही सम्मान है उनके लिए।
हम्म नहीं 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 नहीं, वो वेद व्यास जी ने अपने अठारह पुराण रच दिए, अठारह पुराण।
हाँ, मैं वही तो कह रहा हूँ, इतना कुछ लिखना
महाभारत के अंदर एक लाख श्लोक हैं, शिव महापुराण के अंदर चौबीस हजार।
अपनी जो।